देखिए दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण और ख़ास होने वाली है, क्योंकि आज हम बात करेंगे बाईस जनवरी 2024 के विषय के बारे में। ये तो आप सब जानते हैं कि ये दिन सबके लिए कितना खास है और कितना महत्वपूर्ण है। बहुत ही ज़्यादा लंबे इंतज़ार के बाद आज वो दिन आ ही गया ही गया कि भगवान प्रभु श्री राम जी आज अयोध्या धाम में पधार रहे हैं और 22 जनवरी को भगवान राम जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। देखिए दोस्तों, हम सभी लोग तो अयोध्या नहीं जा सकते, हम सबका जाना संभव नहीं है और हम अपने घर में ही प्रभु श्री राम जी का स्वागत करें। किस प्रकार हम अपने घर को ही अयोध्या धाम बना लें, चलिए जानते हैं सभी बातें एक एक करके। सबसे पहली बात, अगर आपके घर में पीले चावल नहीं आए तो पूजन कैसे करें? ये तो आप सब जानते हैं कि सबके घरों में राम मंदिर से पीले चावल नहीं आए हैं, तो आप अपने घर से चावल लें और उसे हल्दी से रंगें और उन्हें पीले कर लें और इससे आप 22 जनवरी को पूजन, ऐसा करने मात्र से ही आपको पूजन का पूरा फल मिले। दूसरी बात, राम ज्योति क्या है? मतलब के अखंड दीपक जो कि सारी रात, जो कि पूरी रात जले, इसे कहते हैं राम ज्योति। राम ज्योति की तो आप गोलबाती ही लगाएं और शुद्ध देसी घी डालें। घी गाय का हो तो अति उत्तम। राम ज्योति के लिए आप शुद्ध गाय का देसी घी ही डालना है। बाकी दीपक में आप सरसों तेल, तिल का तेल डालकर भी दीपक जला सकते हैं। दीपक मिट्टी के ही जलाएं। अब हम बात करेंगे प्रसाद की। भगवान को भोग लगाने के लिए आप सिंपल चावल की मीठी खीर बनाकर भोग लगाएं। इस दिन आप पीले रंग के कपड़े पहने या फिर भगवे रंग के कपड़े पहने। अगर आपके घर में राम जी की मूर्ति है तो अति उत्तम, उसे चौकी पर विराजमान करें फूलों का आसन लगाकर। अगर आपके घर में प्रभु श्री राम जी की फोटो, मूर्ति, प्रतिमा नहीं है तो आप पीले चावल से ही पूजा करें जो आपने घर पर तैयार किए हैं। तिलक करें, पीले फूल अर्पित करें। पूजा से पहले आप राम ज्योति जलाएं और पांच दीपक जलाएं। पूजा करें। रौली से चावल को तिलक करें, फूल अर्पित करें। उसके बाद घर में तैयार की हुई खीर का भोग लगाएं और दीपक से आरती करें। दीपक अलग से लें, राम ज्योति से आप आरती ना करें, उसे आप ना हिलाएं, उसे आप उसमें आप इतना घी डालें कि वो पूरी रात चले। अलग दीपक जलाकर आप आरती करें। इस दिन आप भजन कीर्तन करें, मंत्र जाप करें, आतिशबाजी करें, दीपक जलाएं और इस तरह आप भगवान श्री राम जी का घर पर पूजन करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.